पहले वोटिंग भी की जाती है और उसके बाद भी चेक होई होती है लेकिन हम उसमें भी अल्गोरिदम लगा सकते हैं एक प्रोसेस होती है रेंडोमाईजेसन मैं आपको बता दू रेंडोमाईजेसन हम सब लोग पूछा की सीड वैलू क्या होती है तो उन्होंने नहीं बताया अधिकारियों को भी नहीं बताता तो वह सीड वैलू डिसाइड करती है के कौन सी मशीन किस जगह जाएगी और वो seed value हम लोगों को नहीं पता है तो हम लोग पूरी पूरी तरीके से वो software programmer के भरोसे हैं जिसने seed value डाली अगर वो seed value का algorithm इसी को भी disclose कर देता है तो सब लोगों को पता चल जाएगा कि कौन सी EVM कहां जा रही है नमस्कार मेरा नाम मनोज सुराजी है मैं लक्षमी नगर इस डेली से यहां पर इस आंदोलन में सामिल होने के लिए आया हूँ जो EVM के खिलाफ है मैं पूर्व MLA का प्रत्यासी भी रहा हूँ MLA election का और मैंने MP election 2019 में भी participate किया है तो मैं बड़ी नस्दीक से EVM के बारे मैं जानता हूँ कि EVM से क्या क्या समस्या है और EVM की क्या क्या कमिया है मैं software engineer भी हूँ तो मुझे मैं यह भी जानता हूँ कि EVM की क्या कमिया हो सकती है जिससे उसे संदेहास्पत बना देती है EVM को किस तरीके से hack किया जा सकता है और e-bam को hack किया जा सकता आपको बता दूँ कि बड़े बड़े देस भी अमेरिका से लेकर जो बड़े बड़े देस वो ई-bam का допस्त, उस लिए करते हैं कि इये रख किया जा सकता है आप आपको बताऊं कि कोई भी डेट होता है कि सारे सिगनल दो तरीके से चलते हैं एक तरीके का सिगनल आपको वायर चलता है और दूसरी तरीके का सिगनल वायर लेस्ट चलता है और सारे सिगनल होते हैं वो हाट ड्राइब के अंदर आप कहेंगे जो मेमरी के अंदर सेव किये जाते हैं तो उनको इजीली ट्रैक करना आसान रहता है और एक बार भी अगर आप उसका सोर्स कोड पता कर लें या आप उसके लूप होल्स पता कर लें तो आप बड़े पैमान से मेरा मतलब है कि अगर गुद का लूट का लूट अजाता है डंदली होगी तो एक जगे मेरा मतलब है कि बड़े अधिकारी प्रेल कर सकते हैं और यह कोई नई बात नहीं है एक कीज होती यह अनмотр साथर अजोब्म कोई भी कर वहश्री कंडे में में सब्सक्राइं देखिए बड़ी आसान सी बात है कि net की जरूवत ही नहीं है ये बड़ा भ्रम पहला आए गया है कि net के जरीए इसको है किया सकता है में अगर इस तरह की प्रोग्रामिंग की जाए प्रोग्रामिंग माने ऐसी एल्गोरिदम हो जुस एल्गोरिदम के जरिए आप किसी भी पर्टिकुलर वोट को कहीं दूसरी जगा मूब करा दें कुछ अंतराल के बाद व्यासे व्यासे एवी चेक भी होती है उसके अंदर प करत्यासियों को बताया जाता है चुनाफ के अंदर के रेंडोमाइजेसन क्या है रेंडोमाइजेसन है कि एवी अलग अलग पार्ट में ऐलोकेट कर दी जाती है वो भी सौट्वेर के जरिए होता है अब मैंने उन से पूछा कि सीड वैलू क्या होती है मैं थोड़ी टेखन कर देता है तो सब लोगों को पता चल जाएगा कि कौन सी कहां जा रही है और यह बड़ी टेक्निकल बात है और यह बड़ी सरल बात है क्योंकि मैंने भी सौट्वेर बनाया जिसमें सीड वैलू करके हमने अपने सौट्वेर बेचे हैं मार्केट के अंदर तो मैं आपको य एक इविएम नहीं सारी इविएम कपजे में आ सकती है और यह बोटिंग टेस्ट करते हैं एक बार उसके बाद भी अगर हम लूप लगा दें कि एक वोटिंग पर सही चलेगी और दूसरी वोटिंग पर यह बीएम दूसरी तरीके से विवार करेगी तो आप इसको भी कर सक फ्icking को तोड़ना वहत ही आसान है ठेकनिकली पॉसिविल है और कोई भी कर सकता है मैं यही बात कहना चाहता हूं को भी लूट जा सकता है बैलट पेपर के साथ भी गलत काम किया जा सकता है लेकिन वह पर आप लूटा है आप उसको कर लेंगे लेकिन पूरे देश में नहीं किया जा सकता लेकिन EVM से थोड़ा पैसा लगा कर थोड़े इंजीनियर लगा कर पूरे देश को गुलाम बनाया जा सकता है इसलिए हम बार-बार मांग करते हैं हम पूरी तरीके से इस सिद्दत से अवाज उठा रहे हैं कि इसको रोका जाए प्लीज आप इस वीडियो को शेयर करें और लोगों को बतराएं कि ज्यादा स्यादा EVM के वारे में जानकारी लें धन्यवाद पहले तो मैं अपना परीजे देदू मैं असोक शुराना इस दिल्ली से MP का चुनाव लड़ा हूं 2019 और EVM को हमने बड़े नजदीक से देख्या मेरा यह मानना है कि जब यह पटिशन सुप्रिम कोट में गई तो वहाँ पे सुप्रिम कोट ने ओडर किया कि तुम चुनाव क्रेडिबिल्टी को कायम रखते और इस देश में अगर लोग इसमें सवाल उठा रहे हैं तो चुनाव की यह डूटी बन जाती है कि हम लोगों को इस चीज का यह दूर करें कि इसमें कोई गडबन नहीं है तो सुप्रिम कोट सरकार सोई हुई थी 2017 के राज्यों में चुन है क्यों नहीं बनाना चाते तो उन्होंने कहीं कि जी इस पर साढ़े तीन हजार क्रोड रुपे का करीब लगबख खर्च आएगा और इसका हम एक option निकालते हैं वीवी पैट लगाने के लिए हमें फंटिंग की जोड़त है सुप्रिम कोट ने ओडर किया सेंटर चुनावायों को साढ़े तीन हजार क्रोड रुपे रिलीज कर दिये अब जब रिलीज कर दिया और आपने वीवी पैट को लगाया तो आज हमारा एक चोटा सा सवाल है और मेरा यह सवाल है जब वह वीवी पैट मसीन और इवीम के साथ आपने जोड़ दी तो उसकी परच एस पुलिस है भोज है सारे चुनावायों में लगया रहता तीन महीन, दो महिने तुम्हारा अगर दो महीने दो दिन बार रिजल्ट आ जाये का दिक्रत है हम तो यह मान करते है कि रिजल्ट वह बेसकड़ दो दिन बार आजाए लेकिन अगर वीवी पैट को ऐपने तब तक ये वीवी पैट की सारी पर्चों का मिलान करके ही रिजल्ट गोसित किया जाए वैसे मेरी अपनी पर्सनल मांग इन पार्टियों के साथ पूरे देश में ये मांग उठ रही है कि आप EVM को और वीवी पैट को बेंद करो और बैलेट पेपर से चुनाव करो जाए इन जाए बारे